हम आज start कर रहे हैं class 7 तो अभी तक जो class 6 है वो आपकी complete हो चुकी है class 7 पर हम चल रहे हैं और बहुत जल्दी है हम इसको भी complete कर देंगी तो चलिए बिना देरी के इसको start करते हैं मैं आपसे request करता हूं कि please इसको share कीजे like कीजे और subscribe भी कीजे चलिए start करते हैं पृत्वी का वह मंडल जहां जीवन पाया जाता है पृत्वी का वह मंडल जहां जीवन पाया जाता है क्या कहलाता है वो क्या कहलाता है और पृत्वी का ठोस सते हैं जो होती है वो क्या कहलाएगी इस्थल मंडल कहलाएगी जलिए भाग जो होता है वो क्या कहलाएगा जल वाला भाग है, वो क्या कहलाता है, वायु मंडल कहलाता है, और इन तीनों के संपर्क में आने से क्या बनता है, जैव मंडल बनता है, है ना, तो तीनों, आचा एक बात और, क्या पृत्वी के संपूर्ण भाग में, क्या पूरी पृत्वी पर हर एक जगह पर जीवन है, नही hyn bun kule नहीं आ जीसे कि दूब नहीं हें जो बहुत ज्यादा मरुस्त लिए है जहां पर वनस्पती नहीं होते हैं आधे से वहां जीवशन थोड़िए नहीं है क्यों जीवां नहीं है क्यों है ।ondere मंदल नहीं इनका समन जश्चे नहीं है, इनमें संतुलन नहीं है, तो इस वज़े से महां किया जैवमंडल भी नहीं पनपा है, तो जैवमंडल प्रित्वी का संपूर्ण भाग जैवमंडल में नहीं आया जाता है, कुछ हिसा ही इसका जैवमंडल माना जाता है, चलिए, नेक कोशन जैविक तथा एजैविक परियावरण के पारस्परिक संबंधों को क्या कहते हैं? परियावरण के पारस्थितक तंत्र में जीवों की परिश पर भूज्य निर्भरता प्रद्रश्थ करते हैं? इसका मतलब क्या हुआ? इसका चलो एक डाइग्राम से देखते हैं इसको खादर संक्रा का एक छोटा सा डाइग्राम हैं। इसमें क्या है यह आपका सूर्य है यह आपका जल है यह तरीके से zero energy का पहले जो पायदान हो है जो पेड़ पौधि आंदेहें क्या करता है उत्पादक क्योंकि यह energy को डाइकली जा व Desde उसका यूज कर पाते हैं, तो इनको उत्पादक कहा जाता है, और उत्पादक प्रात्मी को भोगता है, जो समानते साकारी होते हैं, जिसे खरगोस हो गए, हिरन हो गए, क्ली पतंगे हो गए, जो इनके उपर निर्बर होते हैं, फिर इनको खाने वाले क्या होते हैं, सरवाहर होते हैं और जब ये इनके खत्म हो जाते हैं मर जाते हैं तो इनका सरीर वापिस मिटी में तबदील होकर अपगटगों में चेंज हो जाता है और वो वापिस से पोसक तहतों के मारिफत कहां पहुंच जाता है वापिस से उत्पादकों के पास पहुंच जाता है तो ये जो सर किसे कहते हैं? तो देखी हर चीद की परिभास आहे हुगती है। तो पर्वत की क्या परिभास है है? ऐसे इस्थान जो प्राकरतिक तॉर पर आसपास के इस्थानों से 600-फास खेंपता है? एक परवत का चोटी ही तो है, जो सबसे उची परवत चोटी 8,848 मीटर उची है, है ना? नेक कोशन देखते हैं, प्रिसांत महासागर में इस्थित, मौना की परवत समुद्र तली से कितना उचा है? प्रिसांत महासागर में इस्थित, मौना की परवत समुद्र तली से कितना उचा है? तो कितना उचा है? 10,205 मीटर, अधिकांस जो इसका भाग है वो जल मगन है, मैक्जिम जो इस पहाड मौना की जो पहाड है, इसका जो अधिकांस हिस्था है वो जल मगन है, अच्छा इसमे इसकी उचाई देखी गई है, जबकि Mount Everest की उचाई कहां से नापी जाती है, समुद्र तल से, समुद्र तल यानि समुद्र का जो उपरी जो हिस्सा है जल का, उस तल से हम उसकी उचाई नापते हैं, तो वो 8848 मीटर पड़ती है, लेकिन ये कहां से नापा गया है, समुद्र त नापते हैं, तो इसकी उचाई लेकिन समुद्र तली से कितनी हैं, 10205 मीटर है, चलिए नेक कोशन देखी, परवत का पवन मुखी भाग किसे कहा जाता है, तो देखिए इसके पहली बात तो अगर इसको नॉर्मल बात करें, तो परवत के जिस तरफ बादल वर्षा करते है एक्चुल में क्या होता है, परवत के दोनों साइड में देखा जाए, तो हमेशा ऐसा नहीं होता है कि एक जैसी बारिस होती है, एक हिस्से में ज्यादा बारिस होती है, और दूसरी हिस्से में कम होती है, चलिए इसको एक डाइग्राम से देखते हैं, यह जो आपके पास इसमें दिखाया जा रहा है, इस साइड का है जो हिस्सा है, इस साइड से बादल आ रहे हैं, वो इससे टकरा जाते हैं और यहीं पर वर्सा कर देते हैं, ठीक है, तो यह कौन सा भाव हो गया, पवन मुकी डाल हो गया इसका, और इसके बज़ाए दूसरा जो छेतर है, अब जो कि वायू इतना प्रवादलों को उदार नहीं ले जा पा रहे हैं, ज्यादा उचाई होने की वज़े से ये उपरी भाग आपको पता है, परवत जितने ज्यादा उचे होंगे उतनी ठंडे भी होता चला जाता है, तो बादल के असंगनित होकर ठंडे होकर तुरंत वर् मुखी ढाल भी कहा जाता है, जो रष्टी चाया से प्रदेश कहा जाता है, यहाँ पर क्या होता है, वर्षा कम होगी न, और पवन मुखी ढाल पर क्या होगी, ज्यादा होगी, तो इस चीज को आपको समझना होगा, तो परवतिये जो छेत्र होता है, वो भी क्या होता है, हमाले में गद्दी, बकर्वाल और भोटिया जन जाती किस मौसम में आती हैं? यह आती हैं गर्मियों में क्यों कि यह जातियां होती हैं यह मौसम प्रवासि जातियां होती तो हिमाले में उसक्त बहुत ज़्यादा ठेंड पड़ रहे होती है, और इनका कारे क्या होता है? देखे, जो पर्वती शेत्र होते हैं, उसमें हम पहले भी बात कर चुके हैं, इनका जो मुख्या के लिए आजिविका के लिए जो मुख्य साधन होता है, वो पसुपालन होता ये जो गद्दी बकरवार और भोटिया जो जन जातिया है ये क्या मौसमी प्रवासी जातिया है गर्मियों में हिमाले शेत्रों में होती है और सर्दियों में ये कहां चली जाती है घाटियों में पलायन कर जाती है तो ये क्या कहलाती है इनका कोशन कई बार आ भी चुका है तो गद्धी, बकरवार और भोटिया क्या है? ये मौसमी प्रवासी जातिया हैं. ठीक है? Next question देखिए. कम ढ़ालवाले उंचे वर चौड़े छेत्र जो समतल होते हैं, क्या कहलाते हैं? कम ढ़ालवाले उंचे वर चौड़े छेत्र जो समतल होते हैं, क्या कहलाते हैं? तो हम सभी जानते हैं, क्या कहलाते हैं? वो पठार कहलाते हैं. क्या कहलाएंगे? वो पठार कहलाते हैं. चरिए, देखते हैं. अच्छा, इसमें क्या होता है? निमने जो पठार होते हैं, वो क काउन से हैं? धकन का पठार हो गया, नागपुर का हो गया. पठार सैक्रों से हजारोnd मीटर उच्छे भी ओ सकते हैं. ऐसा निय कि वह सैक्रों मीटर से हजारोnd मीटर तक हूँचे हो सकते हैं. और पठारों में खनिज जैसे Loha हो गया, कोयला हो गया, यह बहुत ज्यदा और समतल भुवाग क्या कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, मैदान कहलाते हैं, और मैदान किते प्रकार के होते हैं, आपको पता है, मैदान किते प्रकार के होते हैं, मैदान होते हैं, दो प्रकार के, तटिये मैदान और आंतरिक मैदान, तटिये मैदान क्या होते हैं, जो समुद्र के लाएगा अंत्रिक मैदान के लाएगा चलिए नेक क्वेशन देखिए सदा वाहिनी या नित्य वाहिनी नदियां किसे कहा जाता है सदा वाहिनी नदियां किसे कहा जाता है तो वर्स परियंत जो संपूर्ण वर्स प्रभाहित होती है जैसे कि आपकी गंगा यमना हो गई य यह क्या है यह आपकी सदा नीरा या सदा वाहिनी या नित्य वाहिनी नदियां हैं और कुछ मौसम एक मौसमी नदियां भी होती है जैसे अपनी रायसान की लोणी नदी है वो क्या होती है क्या वर्षा के समय बैती है तो वो क्या कहलाएगी मौसमी नदी कहलाएगी ठीक है च इस्थल का वह भूबाओ जहां मुखै नदी और उसकी सहयक नदी बहती है, जो सहयक नदी बहती है, मुखै नदी का बिशिन कहलाता है, इसको एक एक जामपल से समझते हैं, गंगा नदी है, ठीक points घंगा नदी जहां से start उद्गम हो जहां से हो रहा है, जहां तक बह रही है, उसके बीच में साहेक नदियां भी मिल रही है, सौन मिल रही है, चंबल मिल रही है, यमना मिल रही है, तो अब सौन का जो छेतरा है, जहां से सौन बहकर आ रही है, यमना बहकर आ रही है, चंबल जहां से बहकर आ रही है जहां से start हो का end हो रही है वो सारी जगे क्या हैं सारा ही जगे क्या कहलाएंगी वो गंगा का बेसिन कहलाएगा वो क्या कहलाएगा गंगा का बेसिन कहलाएगा तो इस्थल का वहभ हो बाग जहां मुख्य नदी यानि गंगा और उसकी साहिक नदियें जैसे यमना हो गया यह सौन हो गई यह न चम्बल हो गई यह सब क्या है उसकी साहिक नदियां तो उसकी साहिक नदी बहती है क्या कहा जाता है, तट कहा जाता है, नेक कोशन देखी, विश्व का सबसे बड़ा नदी इस्तित दीप का नाम क्या है? यह कोशन भी बहुत बार रिपीट हो चुका है, इस चीज का ध्यान रखेगा, जिसका नाम है मांजुली और यह कहां पे है, ब्रह्म पुत्र नदी में, मांजली जो दीप है वो कहां पर इस्थित है ब्रह्मपुत्र नदी के अंदर इस्थित है और यह SSC में भी आया है तो इस चीज को आप हलके से मत लिजेगा यह बहुत रिपीट होता है इसको अच्छे से याद रखेगा यह ना नेक्ट कोशें देखी दीप व प्राय दीप में क्या अंतर है तो हम सभी जाते हैं जैसा कि दीप क्या होता है दीप 4 ओर से जल से गिरा हुआ है, तो आप समझ गए होंगे दीप और प्राय दीप में क्या अंतर होता है, तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाब, क्लास 7 का चैप्टर नमबर 3, चलिए, स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, फर्स्ट कोशिन है आपका, जीवों द्वारा ये कार्बन डाय ऑक्साइड, पेड़ों पेड़ पौधों द्वारा किस कारे ही तूप्यों की जाती है, किस कारे ही उप्यों की जाती है, भोजन बनाने के लिए, जो पेड़ पौध हैं कार्बन डायक्साइड का यूज करते हैं और उसके अपना भोजन बनाते हैं, सूरे ग्रिनाउस गैसे इसकी वज़े से जैसे ग्रिनाउस गैसे का सबसे मेन एक्जमपल क्या है? CO2 है, है ना? कार्मन डाइकसाइट, इसकी वज़े से क्या होती है? ग्लोबल वार्मिंग क्रेट होती है, चारी, नेक कोशन देखिए, वाईू मंडल में उक्षेजन का प्रितिसद कितना है? सबसे ज्यादा कौन सी है? नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन कितनी है? 78.08% यारी 78.08% जो है नाइट्रोजन है, तीसे रंबर पे और्गन है जो 0.93% है, 0.93% है, और कारवन डैक्साइट कितनी है, मात्र 0.03% है, और बाकी सारी चीज़ें कितनी है, 0.01%, तो देखें, वायू मंडल में तीन में जो घटक होते हैं, जिससे वायू मंडल बनता है, मुश्टलिक तीन चीज़ें होती है, एक गै कैसे होती है, गैस का आपने यहां पर देखा, दूसरा होती है जल वास, यह ना, वाटर वैपर, और तीसे क्या होते है, धूल कंड, जो धूल के कंड होते हैं, है न, सेंट पार्टिकल्स जो होते हैं, वो, तो यह तीन चीज़ें ही होती है, जो कि हमारे वायू मंडल को हम इतना बड़ा दिखाती हैं तो चलिए जब आपने gas का अपने प्रितिसत देखा चलिए next question देखते है वायू में इस्थित वास्प पर रूपी जल को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है आदरता या जलवास्प भी कह सकते हैं उसको है न आदरता या जलवास्प next question देखिए प्रकास प्रकरणिन का कारण वायू मंडल का कौन सा घटक है प्रकास प्रकरणिन का कारण वायू मंडल का कौन सा घटक है तो देखो प्रकास प्रकरणिन कैसे होता है धूलकणों से क्योंकि प्रकास किसे टकराएगा प्रित्वी के वायू मंडल को उचाई की और बढ़ते हुए तापमान के आधार पर कितनी परतों में विभाजित किया जाता है? तो हम सभी जानते हैं पांच परतों में किया जाता है और पांच परतों में कौन-कौन सी है? आपका छोब मंडल है जो करीमें 13 किलो मेटर तक बताया गया है दूसरा समताप मंडल है जो 50 किलो मेटर तक बताया गया है मद्य मंडल 80 किलो मेटर तक आयन मंडल 400 किलो मेटर तक औ वो सारे कहा होते हैं, वो आपके छोब मंडल में होते हैं, और जो छोब मंडल की यह 3 किलोमेटर की सीमा है, इसको क्या बोलते हैं, चोब सीमा बोलते हैं, और छोब सीमा पे किसी परकार की कोई मौसमी गतिविदी नहीं होती है, तो इसको सांत मंडल भी कहा जाता है, क्या कहा मंदल है, यहां पर किसी परकार की मौसमी गतिविदिया ना होनी के करण, यहां पर जो एरोप्लेन वगएरा है, वो आस्तानी से उड़ पाते हैं, तो इस विज़े समताप मंदल में ही एरोप्लेन वगएरा जो है, वो गति करते हैं, चलते हैं, ठीक है, उसके आगे आप जब पिंड आते हैं आपके जो बहार से जो पार्टिकल्स आते हैं वो क्या होते हैं जो जलते हैं जलते हुए तारे दिखाई देते हैं आपको तो वो कहां दिखाई देते हैं वो इस मध्य मंदल में ही जलते हैं है नो इसके आगे आता है आपका आयन मंदल आयन मंदल बहुत और इसके बाद बहर मंडल तो जैसे जैसे और बहर मंडल में सबसे ज़ादा क्या होती हीलियम है नाइड्रोजन है सब सब से जिए ज़ती है तो आपने दिखा कि यह मंडल जो है वो हर एक मंडल अपनी एक इंपॉर्टेंच भी रखता है चलिए नैक कोशन देखते हैं किसी इस्थान विसेज की मौसमी दसाओं के दीर्ग कालिन औसत को क्या कहा जाता है कोई मौसम है कि कहीं पर कोई मौसम चल रहा है वो एक लंबे समय तक मौसम अपना प्रभाव दिखाता है Pirate可以 यह प्रभाव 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 है तो क्या कहलाएगा वो उसकी जल्वाईू कहलाती है क्या कहलाएगी जल्वाईू कहलाती है नेक कोईशन देखते हैं, जोब मंदल से उपर की ओर जाने पर धरातल से छोब मंदल से उपर की ओर जाने पर और ओसत कितनी उचाई पर 1 centigrade तापन कम हो जाता है, यानि हम नीचे से अगर उपर की ओर बढ़ें, तो कितने मीटर के बाद या कितने उचाई के बाद 1 centigrade temperature कम ह जाए जाएगा और जैसे जैसे एतना बड़े प्र 1 cm up कम हो गया फिर इतना बड़े तो फिर स सेंटी ह्रेज लगबग कम हो गया तो एसा कब होताai कितनी उस्चाहिप होता है वह 165 मेटर की उस्चाहिप,ножा फिर 156,092 लगभग एक सेंटी FRED Tlicher टैंपरचर कम होता चला जाता और दूसरी बास, देखें, तापमान की एकाई, आपको common बातें आपको पता होनी चे, तापमान की एकाई क्या है, centigrade या, Fahrenheit में हम इसको नापते हैं, और मापने काई अंतर क्या है, तापमाप या थर्मामीटर है, ठीक है, और जो सूरे से दिन में पिर्थवी जो है, लगू त रंगों के रूप में उर्जा प्राप्त करती है, और रात्त्री में दीर गता रंगों के रूप में भी करन हो जाता है, तो इससे क्या होता है, उसका temperature का तापमान का संतुलन बना रहता है, नेक क्वेशन देखें, धरातल पर एक वर्ग सेंटीमीटर पर वायूद आपके क लगभग कितना भार पढ़ता है, तो देखें, एक वर्ग सेंटीमीटर पर लगभग एक किलो वजन ये जो वायूद मंडल है, वो देता है, तो अब सूच ये कि हमारी सरीव पर कितना वजन पढ़ रहा है, लेकिन हमें महसूस नहीं होता, क्योंकि हम उसके आदी हो चुके जो सरवादिक वायूदाब होता है, वो कहां समद्र तल पर होता है, वायू मंडल में इसीं वायू की पढ़द तोहरा लग रही दवाब को क्या का जाता है? वायू दाब कहते हैं, और जैसे जैसे हम इसमें ऊचाय की तरफ बढ़ते हैं, जितना उपर बढ़ते जाएंगे वैसे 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 वायू कम होती चली जाएगी और वायू कम होगी तो वायू का दवाब भी कम हो जाएगा है न तो वायू मंडल में उच्छाई के साथ वायू दाब भी कम हो जाता है अधिकत आपमान वाले चेत्रों में वायू गर्म होकर उपर उड़ जाती है तो उससे क्या होता है निमन वायू दाब निर्मित होता है जब जासे कि आपका एक कटोरा है उसमें कुछ पानी है अब उस पानी को आप निकाल देंगे क्यों निकलेगा जैसे ही आप उसको गरम करेंगे भास बनके वो तोड़ गया तो अब वो खाली हो गया अब आसपास की जो चीजें हैं वो उसमें भढ़ने के लिए तैयार हो गया तो यही होता है हमारे किसके साथ वायू मेंडल के साथ तो जैसे जहां पर गरम हो गया तरफ चल देती हैं और इसी से क्या होता है इसी से आपके आदी तुफान या फिर हवाएं चलती है क्योंकि जो हवा होती है आपकी वो कैसे बहती है हमेशा उच्छ वायूदाब से निम्न वायूदाब की तरफ बहती है और इसको हम क्या कहते है पावन भी कहते है यह अगर ऐसा ठंडे स्थान पर वायू उच दाब बनाती है, यह भी आपको पता है. जिसे-जिसे जितना ज़्यादः ठंडा होगा हैं, उच वायू दाब होगा ठ faces वाईयू उतनी ही एधा condensed हो जाएगी संगनित हो जाएगी और जादा वाईयू वहां पर हो गी तो ऐसी सितिति में उच्ष वाईयू दाब बन जाता है तीक है चलिए और देखें वाईयू दाब मापने के यंद्र का क्या नाम है वायुदाब मापने की यंतर का क्या नाम है क्या कहते हैं वायुदाब मापने को बैरोमीटर या वायुदाब मापने कहां दिखा होगा आपने कभी आपके पहिये वीकल का जो आपका पहिया है उसको कभी आपने देखा है उसकी हवा नापते हैं तो कैसे नापते हैं वो क्या क्या है, इसकी एकाई है, मिली बार, क्या है, मिली बार, चलिए, नेक कोशन देखिए, वायू की गती बताने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है, वायू की गती बताने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है, क्या कहा जाता है, एनिनो मीटर, इससे क्या पता चलता है, कि वायू किती If you get one handful and two, the other formula runs it. उच्छ वायूदाब चित्र से निम्नवायू दिप चित्र और वायू क्या कहलाती है? दोश वायूदाब चित्र से निम्नवायूदाब चित्र की और क्या कहलाती है? पावन कहलाती है। और देखे जो क्या होता है, पावन जो होती है, जहां से आती है उसको वहीं का नाम दे देते हैं। जिसे पश्चिम से आ रही है तो पश्चिमि पवने कह दिया, परवत से आ रही है तो परवत समीर कह दिया, घाटी से आ रही है तो घाटी समीर कह दिया, समुद्र से आ रही है तो समुद्र समीर कह दिया, इस्थल से आ रही है तो इस्थल समीर कह दिया, तो यह जिस एक common sense वा तीक है इस्थाई, सामईक या मौसमी जैसे कहते हैं और इस्थानिय को सूफेशन, इस्थाई, सामई जैसे मौसमी भी कहते हैं और तीसरे होती यह Närीए L टूस typically टीक है इस्थाई पवने कितनी प्रकार की होती है आपने देखा तीन प्रकार की पवने है तो इसमें जो इस्थाई पवने है उनके भी कितनी प्रकार है उनके भी तीन प्रकार है एक व्यापारिक होती है एक पच्छवा होती है और एक इस्थानिय इस्थाई पवने होती है व्याप का दुभी सेत्र में उच्छ वायुदाब होता है क्यों होता है क्यों कि देखे यहां पर सबसे ज्यादा ठंडा स्थान है तो ज्यादा ठंडा का मतलब वायू भी ठंडी होगी और वायू ठंडी तो संगनीत होगी तो वायुदाब भी ज्यादा होगा है ना और इसी तरह वाईदाब से निम्नवाईवदाब की तरफ आता है तो इस वज़े से क्या होता है पवने हमेशा उस्ट नकटी बंद की तरफ चलती है और यह जो पवने होती है वह कैसी क्या होती है यह सारी पवने कैसी होती है यह सारी पवने इस्थाई होती हैं, इस्थाई पवने होती हैं, या पच्छवा पवने या पारिक पवने हैं और ये द्रुविय पवने, चलिए नेक्स देखते हैं, तकिये प्रदेशों में चलने वाली इस्थल समीर वे समुद्र समीर किस प्रकार की पवनों के उधारण हैं, तकिये नुसार चलेन, वो क्या कहलाती है Do you need for- ön Bei का नुको डाइग्राम से आप देख सकते हैं जल समीर क्या होता है मैंने बुला था कि जल सफा अगर हवा आये तो जल्समीर औरêter हल सहर ह美味 लेगे क्या होता है जब दिन का समय होता है तो यहां पर क्या होती है ठंडी समुद्र ठंडा हो चुका होता है तब तक और यह गरम होता है क्योंकि यह बहुत जल्दी गरम भी हो जाता है बहुत जल्दी ठंडा भी होता है पानी बहुत जल्दी गरम नहीं होता है तो बहुत जल्दी हीट खा जाता है जल्दी गर्म अवजा तो ऐसी कण्डिशन में क्या होगा जो पवने होगी वो समुद्र से स्थल की तरफ चलती हैं और इसकी हवा गर्म होनी की वाज़ से उपर उड़ ठंडा भी हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, पवने कैसे चलिएगी, समुद्र में हावा गरम होनी की वज़से उपर उड़ जाएगी, और वहाँ पे निम्नवाय उदाब हो जाएगा, तो क्या होगा, इस थल से पवने बैना चालू कर देंगी, तो क्या हो नेक्स ओक है, राईस्थान की लू, चिनुक जो रौकी परवत की हैं, फोहन और मिष्ट्रल जो यूरोप में हैं, ये किस प्रकार की पवनों की उधार्न हैं, तो इनको उन कहीत नाम दिया हुँआ है, राईस्थान में लूकब चलती है, गर्मियों के मौसम में चलती है, और ये निशित दिशा से आती है न, तो इसको क्या कहेंगे, इस्थानिय पव्मे कहते हैं, चलि नेक्स देखें, वर्सा कितने प्रकारकिय होती है, वर्सा कितने प्रकारकिय होती है, तो वर्सा देखें, तीन प्रकारकिय होती है, समवेहनिय परवतिय और चक्रवातिय वर्स फीक है समबेहनिय वर्सा यह के आपके जो सूरे किनिय धरातल से घर्ण कर देखे ओट Bentay और वो अपने साथ जलवास को भी लिजाती है फिर संगनित होती है और वर्सा करते तो इक जो प्रिक्रिया है वो क्या है संभेनिय वर्सा है जब यही बादल पर्वस से ठक्रा कर वर्सा करते हैं तो यह पर्वतिय पर्सा हो जाती है और चक्रवातिय वर्सा यह चक्रवात की वज़े से होती है तो इस तरीके से तीन प्रिकार की वर्सा है अच्छा जो संभेनिय वर् जो tla भाज़े वहां अफर सम्एहनिय वर्सा बहुत ज्यादा होती है कि कि टешь सिधुष्ट कटी बंद्द के टाटिय से चेत्रे वहां से 100-200 सैंट्यमिटर की वर्सा होती है जब की विश्वत चेत्र में सबसे ज्याधा वर्सा होती है तो और इसी वज़े से क्या होता है यहां सरवादिक वर्षावनों का छेत्र भी है उस्टन कटी बंद मद्दे छेत्र में और चितोष्ण की पूरी भाग में कम से कम जो भाग है वहां से 25-100 cm की ऑस्तन वर्षा होती है चलिए देखें नेक्स देखें विश्वतिय छेत्र में होने वाली दैनिक वर्षा साम तक किस प्रकार की होती है विश्वतिय छेत्र में होने वाली दैनिक वर्षा साम तक किस प्रकार की होती है देदो कि मैंने अभी बताया था सम्वहनिया वर्षा सम्वहनिया वर्षा क्या होती है ज्यादा गर्मी के साराथ में ठंड़ा होनी की वेए वापिर संगनी तो बॉर्सा कर दिकी तो इससे को देखे यह विश्वती चेतर वाला हिस्सा है और यहां पर क्या है इस सबसे 200 सेंटीमीटर तक की जो वर्सा होती है वह कहां हो रही है वह चेतर में सबसे ज़ादा हो रही है क्यों हो रहे हैं ? क्योंकि विस्वत रेख्या पे शब्से ओष्ण मौसम रहता है दिन Allison और रात्रे में वो ही घंडा हो जाता है तो यहाँ यह मानगिए कि हर दिन,िश्तियक दिन सांइकाल में वर्षा होती है तो इसकी वज़े से यहाँ पर वर्शा का जो मासूम होता है वो बहुत ज़़ादा होता है तो इस वज़े से क्या है यहाँ वट्लंड शेतर है यह सब सरवादिक वर्षा शेतर कह ओता है लोगे विश्वत यह रिखा के उपर चलिए नइस देखते हैं विश्व की ओसत वार्सिक वर्षा कितनी है विश्व की ओसत वार्सिक वर्षा कितनी है तो विश्व की जो ओसत वार्सिक वर्षा है वो करेवन एक सु सत्रा सेंटीमीटर प्रति वर्ष की वर्षा होती है विश्व में ओसत वार्सिक वर्षा क्या है एक सु सत्रा तो दीखे हमने अभी बात किये थी, तो मेगाले के जो खासी नदी है, वहां मौसिन राम और चेरा पुंजी जिनके बारे में आपने बहुत सुना होगा, तो मौसिन राम इस वक सबसे उपर हैं, यहां पर विसकी सबसे ज़्यादा बारिस होती है, इस कुशिन को घुमा फिर आकर भी पूछा जा सकता है, तो इस बात का ध्यान रखेगा, मेगाले में होती है, और कहां पर होती है, किस नदी के जासी होती है, खासी नदी के पास होती है, और यह कहां होती है, मासिन राम या चेरा पुंजी में सबसे ज़्यादा होती है, जिसमें मासिन राम इस सर से उप़र आता है इसको एक डाएग्राम में भी देख देखें यहां देखें यह जो गरे कलर है यहां 0200ании आदिक वर्षा होती है कहां पे एक यह फ्ला इसला और एक यह हिस्ता है क्यों होती है यहां पर ऐसी स्तिथिया बनती है जिसी की वर्सा और यहां पर जो है जो नील भाग से देखाया गया यहां आपके 200 सेंटीमीटर तक या पर 200 से 200 सेंटीमीटर तक की वर्सा होती है इस छेत्र में जो रैट कलर से देखाया गया है यहां पर 50 से 100 सेंटीमीटर और सबसे कम का होगी मरोस्ती ले छेत्र मे या प्लेटियोस छेत्र में या फिर लदात में अगर होती है तो वहां पर हिम के रूप में होती है यहां पर सबसे कम होती है पचास सेंटिमेटर से कम बरसाई यहां पर होती है एक क्वेशन देखिए चक्रवात कितने प्रकार के होते हैं चक्रवात कितने प्रकार के होते हैं तो चक्रवात दोस्तों, दो प्रकार के होते हैं, उस्ने कटी बंदिये वैं सितोष्ने कटी बंदिये चक्रवात, उस्ने कटी बंदिये चक्रवात और सितोष्ने कटी बंदिये चक्रवात, इसमें आपको बहुत अच्छे से हमज़नी होगी, जो सितोष्ने कटी बंदिये च से कुसे हैं और तो को ऑशनकटी बन दिये चक्रवातों को आस्ट्रेलिया में क्या करगा जाता है ने नमों को भी देखहें कईरिवियन सागर या मेक्सिकों इस चेतर में इसको टॉड़नेट होगा जाथा है चीन और जपन में इस़िक कोई टाइफूं भी कहते हैं और USA में संगतराष्टर अमेरिका में इसको क्या कहते है हरीकेन कहा जाता है पर हमारे बंगाल की खाड़ी के शेतर में इसको चक्रवात कहते हैं यह न तो इन नामों को आप याद रखेएगा एक कोईशन देखी चक्रवात के केंद्र में और परीधी में वायुदाब में क्या अंतर होता है चक्रवात के केंद्र में और परीधी में उच्छ वायुदाब होता है ठीक है चक्रवात के केंद्र में वायुदाब निम्न होता है और परीदी पर उच्छ वायुदाब होता है और हवाएं केंद्र से परीदी की ओर रहती है सबसे में बात हवाएं जो होती है केंद्र से परीदी की ओर रहती है जबकि केंद्र का वा प्रिती की और हवाएं चल दी इस बात को आप याद रखेगा इसी के विप्रीत क्या होता है प्रिती शक्रवात में क्या होता है प्रिती शक्रवात में केंद्र में उच्वायुदाब होता है और इसके परीदिय भाग में निम्नवायुदाब होता है है ना चलिए नेक्स दे खुमता है तो वो एंटि क्लोक वाईज घुमता है यानि घड़ी के विप्रीद दिसा में and the उत्री गुलार्द में जब यह बनता है तो यह clockwise घुमता है जो बले बनती है जो circulate होती हवा प्रतिशक्रवात में वह कैसे बनती है उत्री गुलार्द में तो clockwise घुमता है और दक्ष्री गुलार्द में anti clockwise घुमता है तो यह था आपका अंतिम question class 7 का chapter number 3 जिसका topic है जल और बिनादेर के चलिए start करते हैं question first है कोटा सहर किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो किस नदी के किनारे बसा हुआ है चंबल के किनारे बसा हुआ है इसी तरह जो आपका राइस्थान का जो टॉंक है वह किस के किनारे है बनास नदी के किनारे है उदयपूर है वह किस नदी के किनारे वह आयड आयड नदी के किनारे बसा हुआ है तो किस के किनारे बनास के किनारे उदयपूर आयड के किनारे और आपका जो कोटा है वह संबल के किनारे बसा हुआ है नेक्स नदी के किनारे या किसी महासागर के किनारे या फिर जील के आसपास विक्सित होते हैं। क्योंकि जल स्रौतों के आसपास ही जो मानव बसती है वो अच्छे से पनपाती है। तो चलिए देखते हैं दिली सेर किसके किनारे बसा हुआ है। यामना ते किनारे है, और भी जो सहर है जैसे इंप्टेंस रखते हैं, दिल्ली यामना के किनारे हम देख चुके हैं, इलहाबाद जो गांग यामना का संगमचेत्रे वहां पर बसा हुआ है, बॉप एक रहाँ पर लंडण बहुत फेमस है, उसके किनारे रोम बसा हुआ है और फ्रांस की जो सीन नदी है उसके किनारे क्या बसा हुआ है पैरिस बसा हुआ है तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे next question देखिए चेनने किस महासागर के तड़ पर बसा हुआ है चेनने किस महासागर के तड़ पर बसा हुआ है तो हम सभी जानते हैं किस महासागर के तड़ पर है हिंद महासागर के तड़ देखिए और भी जो सेर हैं से मुंबई है वो हिंद महासागर के दट पर चेने हम देख चुके हैं हिंड महासागर के तट पर न्यूय और्क जो है सिट नियॉयॉçar किंप वह कहां पर आटलांटिक महासागर के तट पर तट 5 भी जिंग प्रसांत महासागर के सट पर है चीन की ग्यों है यह न equival चीजों को आप बिलकुल निश्रित रुप से याद रखेंगे चलें, नेक गूषन देखते हैं पुषकर किस जील के किनारे बसा हुआ है देखें, ये भी एक जल स्रोथ है, अच्छा और पुषकर किस जील के किनारे है पुषकर जील ही है, है न? चलिए, और देखते हैं इसमें स्री नगर कौन सी जील के किनारे बसा हुआ है, डल जील के किनारे, यह question कई बार repeat भी हुआ है, तो इस चीज का ध्यान रखेगा, स्री नगर कहा है, डल जील के किनारे, सिकागो, कहा है, मिसीगन, मिसीगन, डुलूत, सुपीरियर के किनारे और बफैलो, इरी के किनारे इस सुपीरियर जील को याद है न कौन सी है यह यह आपकी ताजे पानी की सबसे बड़ी जील है यह न चलिए नएक कुशन देखी पृत्री पर मौजूद जल का कितना पृतिशत भाग पीने योगे है, तो कितने प्योगे हैं, 2.5% दो पॉइंट 5% पर तेसे जो जल है वो पीने योगे है और उसमें बी सबसे बड़ी समझा यह है कि उसमें जो अधिकान से जो भाग है वो रूओं पर और पर रोतों बर्विए के रूप में जमा रहता है तो यानि वास्टिक रू next question देखिए विश्व की सबसे खारे पानी की जील कौन से है विश्व की सबसे खारे पानी की जील कौन सी है सबसे ज़्यादा खारा पानी कौन सी जील में पाया जाता है वान जील में जो तुर्की में है वान जील जो तुर्की में है उसमें विस्व का सबसे खारे पानी पाया जाता है तो वो सबसे खारे पानी की जील है म्रत सागर है, वो भी खारा पानी है, हमारी राज्थान की जो सामर जील है, वो भी खारे पानी की जील है, और खारे पानी का मतलब क्या है, जिसको हम कठोर जल भी कहते हैं, क्या कहते हैं, कठोर जल भी जिसको कहा जाता है, वो ही तो खारा पानी है, चलिए नेक कोईशन हैं जो सॉल्ट है। यह इसके खारेपन का कारण होते है। ठीक है। नहाफ कोइशन देखिए। राइस्थान के सेखावटी और दक्षिन राइस्थान में फ्लोराइड जल पाया जाता है। यह पीने यूगए क्यों नहीं मना जाता है। राइस्थान जो सिखावटी और दक्षिन राइस्थान जो भाग है वहाँ पर फ्लॉराइड युक्तिजल बहुत ज्यादा मत्रमें मिलता है वहाँ का जल प्रदूसित स्थिती में है तो वहाँ पर क्यों नहीं माना जाता है क्या होता है इससे हडियों से सम्देत रोगों पनफते हैं इस वजे से fluoride युक्त जल को पीने योगे नहीं माना जाता है, चलीए, next question देखिए, वर्षा जल भूमी के अंदर प्रवेश कर नीचे की कठोर चटानों के उपर एकत्रित हो जाती है ऐसा जल क्या कहलाता है वर्षा जल भूमी के अंदर प्रवेश कर नीचे की कठोर चटानों के उपर एकत्रित हो जाता है ऐसा जल क्या कहलाता है, ऐसा जल क्या कहलाएगा, भूमी गजल कहलाता है, क्या कहलाएगा, वो भूमी गजल कहलाता है, देखे, भूमी गजल है, वो बहुत importance रखता है, मरुस्तली छेत्रों में यही जल जब नीचे होता है, तो आरेगिर्सान पनब जाती है, और जब मैदान चेत्रों की तरफ बढ़ते हैं तो यह जो भूमी गजल है इतना गहरा नहीं होता है जितना मरुस्तल में होता है और जो वर्षा का समय होता है तो यह इसी की गहराई भूमी गजल की गहराई कम हो जाती है और गर्मियों में यह भूमी गजल की जो गहराई होती है वो ज्याद प्रकृति प्रद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् दो हजार पचास तक नो अरब की जन संक्या कानुमान लगाए गया है और यतनी ज़्यादा पॉपलेशन उतना ज़्यादा जल का यूज है न तो अगर प्राफर तरीके से हम लोगों ने इसके उपर ध्यान नहीं दिया तो बहुत समिश्याएं हुन जानी वाली हैं चलिए न अगर बना था? 1974 में चीक है यह कब बना था? 1974 में दूसरा देखिए परियावरंट संरक्षण कानून कब बना यह 1986 में बनाया गया था चलिए नेक कोईशन देखिए गंगा नदी को साफ करने के लिए चलाई गई भारस सरकार यूजनाओं के क्या नाम है? गंगा नदी को स जादा न्यूज में रहा है तो यह आपको निश्चित रुक से याद होना चाहिए और यह कौन-कौन से हैं गंगा एक्शन प्लान है और नमामी गंगे यह दोनों प्लान गंगा नदी को साफ करने के लिए चलाए गए है भारस सरकार के तारा चाहिए? ठीक है? नाक कुशन यह कितनी बार रिपीट हुआ है पता नहीं बहुत ज्यादा बार रिपीट हो चुका है तो इसको निश्चित रुप से आप याद रखेगा बाइस मार्च को जो है आपका जल दिवस जो है मनाया जाता है वर्स में एक बार जो आ है बाइस मार्च को जल दिवस मनाया जाता Rooftop, जल संग्रहन Indy और बुंद बुन सिचाई तक नी, खिसके संद्रक्षण से संद्रेख में वैसे तो इसके नाम सी हमें दिखा है कि जलसंद्रक्षण से संद्रेख में है रूफट ऑप जल संघनहदी क्या होती है जब बर्शाग का पाणी आता है या पाणी हाता है तो उसको हम जो हमारे जो चटें हैं उनके उपर जुब संघ्रह ही तो अलग अलंग अलग प्रemet तो वह क्या ख़ालाथी है रूफट ऑप जो संघ्रह ही तिर सावर, फवारे टाइप दिखाई देता है, और उन्हें सिंचाई की जाती है, तो क्या कि एक-एक पूंद, एक-एक पूंद इसे निकलती है, तो उसे बहुत कम पानी का यूज होता है, और बहुत सारा पानी बसता है, तो ये जल सन्रेक्षण की विधिया हैं, चलिए, नैक कोशन देखें, सब्भेता को किस प्रकार परिभासित किया जा सकता है, सब्भेता को किस प्रकार परिभासित किया जा सकता है, तो सब्भेता को हम परिभासित करते हैं, लोगों की इस्थाई बनावट है उनकी संस्क्रत लोगों की जो इस्थाई बनावट है और उनकी संस्कति है यह क्या कहलाईगी यह सब्भेता कहलाती है और हमें अक्षर जो सब्भेताओं की अबसेश मिला करते हैं तो लोगों की जो इस्थाई बनावट और उनकी संस्कति क्या कहलाती है सब्भेता कहलाती है नाक कुरिशन जल वास्प का कितना भाग समुद्र से प्राप्त होता है, जल वास्प का कितना भाग समुद्र से प्राप्त होता है, तो जल वास्प का 80% भाग समुद्र से प्राप्त होता है, और इसको एक चीज से और देखते हैं, यह क्या है, देखें जल चक्त है, वाटर साइकल है, इसम प्रणाइब बादल में बदल जाएगा और पावनों के द्वारे इस्थल में जाके यहां वर्सा कर देता है फिर वहां से वह जल बहते हुए वापिस से महसागर में तो यह वाटर साइकल है यह जल चक्र है जो घूमता रहता है और इसकी से हमें सुद्ध जल मिलता है हमारे का एक माथर जो कारम है जो सुद्ध जल प्राप्ति का वह वह जो इस वाटर साइकल है ये एक माथ्र कारण है जिससे हम इस सुद्ध जल मिल पाता है जलें तर वासपी करण वे वासपो शर्जन में क्या अंतर है वांटर्यनन सर्म रखता है यह बहुत इंपर्टर्टे Lösung कि क्योंकि कई बार ये confusion की वजह से हम गलत टिक कर बैठते हैं answers पे तो इसको अच्छे से देख लिए वास्पी करण वास्पोस सर्जन में क्या अंतर है तो देखिए वास्पी करण तो क्या है तापपान से जो जलका वास्प में परिवर्टन होता है वह वास्पी करण है लेकिन तापपान की वजह से जल से डाइरेक्टली महासागरों से या जलसरोतों से जो वास्पी करण होता है वास्प बनती है वो क्या कहलाता है वास्पी करण कहलाता है चले नेक कोईशन देखिए संगनन किसे कहा जाता है संगनन किसे कहा जाता है संगनन हम कहते हैं वायू मंडल में जलवास्फ का पुने जलवास्फ के रूप में परिवर्थन वाइव मंडेल में जलवास्फ बन गई जलवास्फ फिर से चोटी चोटी जलवास्फ क्या है चोटी चोटी बूने हैं वो जब एकटी होती है तो क्या हो जाता है वो थोड़ी से बड़ी बूनों में परिवर हो जाता है तो यह क्या कहलाएगा यह संगनन कहलाता है नेक्स कोश्चन देखें ब्ल्यू गोल्ड या गोल्ड ऑफ फ्यूचर किसे कहा जाता है तो किसे कहा जाएगा बच्छो चल्को कहा जाता है जल्को क्या कहा जाता है ब्ल्यू गोल्ड या गोल्ड ऑफ फ्यूचर तो इ ये question काफी importance रखता है, class 7 का चपने नमबर 4, तो चलिए बिना देरी के start करते हैं, वर्तमान परती भूमी किसे कहा जाता है, तो देखें वर्तमान परती भूमी उसे कहा जाता है, जिसको उपजाओ बनाने के लिए एक ये दो साल तक उसको ऐसे की ऐसे छोड़ भिया जाता है, उसमें कोई भी करसी कारे नहीं किया जाता, कोई भी फसल नहीं उगाई जाती है, तो ऐसी भूमी को क्या कहा जाता है, वर्तमान परती भूमी, और जब यही समय जादा हो जाए, यानि 5 साल या उससे अधिक समय तक करसी ना की जाए, तो वो क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी पुरानी परती भूमी, वो क्या कहलाएगी, पुरानी परती भूमी जहां पर पांच वर्ष और उससे अधिक समय तक करसी कारे न किया गया हो, और ऐसी भूमी क्या कहलाती है, इसके उबर फलदार व्रक्ष लगाए जाते हैं, पिवल उस भूमी को क्या कहेंगे, उद्धान कहेंगे, देखें, चलिए, नेक क्वेशन देखी, निर्वाहा क्रसी किसे कहा जाता है, निर्वाहा क्रसी किसे कहा जाता है, तो देखें, निर्वाहा क्रसी इसके सब जिसे ही पता चल रहा है, कि जिस पर निर्वाहा हो, यानि आजी विका चले, तो क्रसक के द्वारा स्व के लिए जो भरन कोशन के लिए जो किरसी पैदा करता है वो क्या कहलाएगी निर्वाह किरसी कहलाएगी किरसी कितने प्रकार की होती है अगर ही कोश्चन आता है तो आपके पता होना चाहिए किरसी दो प्रकार की होती है एक निर्वाह किरसी और एक व्यापारिक किरसी विस्व का कुल भौगलिक छेत्र का कितना प्रतिशत भाग कृषी, चारागा, वन और अन्य उप्योग में आता है। विस्व का कुल भौगलिक छेत्र का प्रतिशत भाग है, वो 11 प्रतिशत किरसी भूमी है, 20 प्रतिशत चारागा भूमी है, 31 प्रतिशत वन भूमी है और 38 प्रतिशत अन्य में आता है। 60 प्रतिशत जो भूमी है भारत की वो करसी के लिए उप्योग की जाती है, 4 प्रतिशत मात्र जो है चारागा के लिए उज़ किया जाता है, 23 प्रतिशत भाग वन खेत्र में आता है और 13 प्रतिशत अन्य भाग में आता है। तो आपके देख सकते हैं कि भारत किर्सी प्रिधान देश क्यों है, क्योंकि उसकी जो 7% भूमी है, वो केवल और केवल किर्सी के लिए प्योग की जाती है, अन्य देशनों की स्थिति अगर हम देखें, तो भारत के वाज़े से जापान है, उसमें 12% किर्सी है, आश्टरिया में 12% प्रिधान देश तो नहीं हो सकता है, उसी तरीके से जब चारागा की बात कर सकते हैं, तो जापान के अंदर मातर 2% है, जबकि आश्टरिया के अंदर 56% है, और 56% का मतलब क्या हो गया, कि ये जो चारागा बहुत ज़्यादा बड़ा छेता है आश्टरिया के अंदर, ठीक है, तो इससे आपकी भौगोलिक स्थिति से आप इसके आर्थिक स्थिति और और व्यापारिक स्थितियों के बारे में भी अंदाजा लगा सकते हैं, तो इन चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए, चले नया कोशन देखें, भूमी अवनयन किसे कहा जाता है, भूमी अवनयन किसे कहा जाता है, तो देखिए, उपजाओ भूमी की गुणवत्ता और उप्योगिता एवं उत्पादक्ता में कमी आना, वो क्या कहलाता है, भूमी अवनयन कहलाता है, उपजा और भूमी अवनयन जो होता है उसको क्या बोलते हैं भूमी निमनी करण भी कहा जा सकता है ना Next question देखें भूमियवनियन के कारण क्या है? भूमिय। अवनियन के कारण है वो मिर्दा परदन है मिर्दा अलवनता में ब्रद्धी है आतिपस उचारं है विकास अत्म तकारे अधिक सिचाई नहरी जलकरिशाव सहरी ठोश कर्चाव अध्वकिक अप्चिष्ट, रासायनिक खाद और कृट नासबों का उप्योगादी यह सभी जो कारण है यह क्या है भूमियम्नियन के कारण बनते हैं भारत का सबसे बड़ा महानगर जो साथ दीपों पर बसा हुआ था लेकिन वर्तमान में मुख्य भूमि का हिस्सा है ऐसा कौन सा महानगर है ऐसा महानगर है मुंबई जो मुंबई था वो किसी समय पर साथ दीपों बसा हुआ था लेकिन जो बीच में जो जगह तीसा मुद्र क के दीपों के बीच में उसमें बहुत सारी चीजें भर कर उस चीज को ढग दिया गया और उस समुद्र के दीपों के बीच में उसको भर दिया गया यसे क्या हुआ एक तरीके से हमने जो समुद्र की भूमी है उसका उपयोग कर लिया किसके लिए अपने निवास इस्थान के अपनी उप्योग के लिए उसको change कर दिया गया है न तो इससे क्या हुआ उससे हमने एक तरीके से उस भूमी का यूच कर दिया जो किसी और चीज के हिस्से में इससे क्या हो गया हम एक जगे किसी भी भूमी का छेत्र को बढ़ाएंगे मान ले चारागा का भूमी हमने बढ़ बढ़ जाती है और ये असंतुलन पैदा करती है है ना चलिए नेक कोईशन देखें बांध जने प्राकर्तिक जल्सरोतों की घटनाओं से इस्थलों की रक्षा ही तो बनाया जाता है क्या कहलाता है बांध जने प्राकर्तिक जल्सरोतों की घटनाओं से इस्थलों की रक्षा तो बनाया जाता है क्या कहलता है नीदरलेंड जो देश है वहाँ पर जो किनारे वाले जो छेत रहें वहां पर समूद्र के पानी से safety के लिए जब ज़़ार भाटा आता है तो पानी बहुत ज़दा हुचा ही पर चला जाता है तो ऐसी स्थिति में उससे बचाव के लिए बड़े-बड़े बांद बना दिये गए, उनके लिए यह चीजें यूज की जाती है, तो यह क्या कहलाती है, पोल्डर कहलाती है, यह क्या कहलाता है, पोल्डर ऐसे बांद क्या कहलाते है, जो प्राकर्तिक जलसरतों की घटनाओं से सुरक्षाफ परदान कर पश्चमी राइस्थान के मरुस्तलिय भागय के विस्तार को रोकने के लिए किस अनुसंधान केंद्र की इस्थापना की गई है तो किस अनुसंधान केंद्र की इस्थापना की गई है जोत्पुर में है यह और केंद्रिय सुस्क छेत्र अनुसंधान केंद्र कहा जाता है इस वो करना और मारुस्थल के पारिश्चिति के को बनाए रखना यानि संतुलन बनाए रखना ही इसका अमुक्त उत्देश्य है इस चैप्टर में देखिए एक क्वेशन तो यह है जो अनुसंधान केंद्र है इसके बारे में कई बार रिपीट हुआ है और एक इससे भी जादा important जो था वो है भारत में जो कृसी भूमी का प्रतिशत है वो बहुत बार hole person papers में आता है तो इन दो questions पे आप स्टान मार्ब कर दीजे यह बहुत important है और तो इसी के साट आपका ये साप्टर समाप्त होता है इस class seven का चैप्टर नमबर फे तो चलिए बेनादेरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं वनस्पती किसे कहा जाता है वनस्पती किसे कहा जाता है वनस्पती किसे कहा जाता है वहागॉलिक परीविश में इस्तितवरक्ष छोटे पौधे लताएं जाडियां घास काई आदी को समलित रूप से क् और विभिन भागों में अलग-अलग जलवाई होती है, अलग मिट्टी होती है, और भी बहुत सारे टाइप के अंतर होते हैं, तो इस वज़े से अलग-अलग वनस्पतियां भी पाई जाती हैं, और जो वनस्पति वाले जो छेत रहें अलग-अलग जगे को, उनको हम अलग- इस वृ फार के बारे में बात करेंगे, चलिए नेक कोशन दीखे, सदा बाहरवनों को उनके भॉगळक आधार पर कितने प्रकार में वरगीकत क्या जाता है, तो इस कांसर्ट क्या होगा, दो भागों में वरगीकत क्या जाता है, कौन-कौन से honest ही, सदा बाहर बन और उष्ण कटी बन दिये सदा बाहर बन सितोष्ण कटी बन दिये सदा बाहर बन और उष्ण कटी बन दिये सदा बाहर बन तो जैसे उष्ण कटी सदा बाहर बन की बात करें तो ये कहां से कहां तक पाए जाते हैं ये भूमत देरेखा क्या सपास पाए जाते ह होते हैं अधिक वर्षा वाले छेत्रों में यह होते हैं यहां जो वर्षा होती है वह कैसी वर्षा होती है समवहनिय वर्षा होती है और सदाबारवन क्यों कहा जाता है सबसे में बात सदाबारवन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें अलग-अलग टाइप के बहुत रक्ष पाई जाते हैं कोई अपने पते कभी जड़ाता है किसी के पते कभी चड़ते हैं तो ऐसी स्थिति में वह हमेशा हराबरा यह दिखाई देता है और फिर इसमें सरवाधिक के लतायं पाई जाती है इस प्रकारकी जंगलों में रख्षाओं पर सबसे ज्यादा जो लताय जिस प्रवणछेर में पाई जाती और जब हम इनकी बात करें तो इसका एक्जांपल अगर दें तो कौनचे जंगल है जो अमेजन के जंगल है जिसको क्या बोने हैं प्रिफ्विडें भी कर जाता है और बाजिलमे ने क्या आइसे जीव पाय जाते हैं रक्ष पर रहने वाले, क्योंकि जो इसकी पृत्वी होती है, जहां धर्ती होती है, वहां पर सूरे की रोसनी भी नहीं पहुंचती है, वो इतने घने होते हैं, तो ऐसी स्थिति में जो रक्षों पर रहने वाले जो जीव हैं, वो ही ज्यादा मात्रा में यहां पाए जाते है किस प्रकार के सदा बाहर वनों में आबनूस, महुगनी वे रोजवुड जैसे कठोर लकडी के रक्ष पाए जाते हैं किस प्रकार के सदा बाहर वनों में आबनूस, महुगनी वे रोजवुड जैसे कठोर लकडी के रक्ष पाए जाते हैं तो किस प्रकार के बनों में पाए जाएंगे वो हैं आपके उस्ट निकटी बन्दिय सदा बाहर बनों में पाए जाते हैं यह विश्व के सबसे बड़े सांप के प्रिजाती कहां पाए जाती है तो देखिए जो विस्की सबसे बड़ा साप कौन सा है पहली बात तो एनाकॉंडा ठीक है जो बहुत बड़ा होता है और यह कहां पाये जाता है दक्षणी अमेरिका के वनों में पाये जाता है यह ना नेक क्वेशन देखिए महादीपों के पूर्वी किनारों पर दक्षणी पूर्वी अमेरिका है दक्षणी पूर्वी ब्राजील है दक्षणी चीन है इसमें किस प्रकार के सदाबाहर बन पाये जाते हैं तो कैसे पाये जाते हैं सितोस्ट नुकटी बंदियवन पाये जाते ह नेक क्योशन देखिए, किस प्रकार के सदा बाहर वनों में UK लिप्टस तथा चीड जैसे व्रक्ष अधिक पाये जाते हैं, तो किस प्रकार के वनों में पाये जाते हैं, वो होते हैं, सितोष्न कटी बंदिये सदा बाहर वनों में, UK लिप्टस तथा चीड जैसे व्रक्ष अ पाधिक पाए जाते हैं। चली, next question देखी। पत्य झधड़ी वनों को उनके भॉगलिक आधार पर कितनी प्रिकार में बर्गी क्रत किया जाता है। तो इसका क्या answer है। two भागों में प्रिवक्त किया जाता है। एक तो सितोष्न कटी बंदिये पत जड़ी बन होता है और दूसरा उष्न कटी बंदिये मानसुनी बन होता है पहला कौन सा है सितोष्न कटी बंदिये पत जड़ी बन और दूसरा है उष्न कटी बंदिये मानसुनी बन नेक कोशन देखें दक्षणी तथा दक्षणी पूर्वी एशिया, दक्षणी चीन, पश्चमी द्वीप समू, उत्री ऑस्टेलिया, पूर्वी अफ्रीका वे अब ब्राजील के 30 चिद्रों में किस प्रकार के पधज़डी वन पाय जाते हैं इससे क्यों गिराते हैं ताकि वो अपना जल को सुरक्षित रख सके जब आप science में देखेंगे तो इस टॉमेटा होता है जिसकी वज़े से जल निकास हो जाता है पत्तियों का तो उसको रोपने के लिए पत्तियों को जड़ा देते हैं तो इससे क्या होगा वहाँ पज़ड का मौसम दिखाई देता है यहाँ पर किस टाइप के पेट पाए जाते हैं नीम है, सीसम है, महुआ, जामुन, साल और सागवान के व्रक्षियां बहुत ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं और फरनिचर के लिए आपको पता होगा, सागवान की लखड़ी बहुत अच्छी मानी जाती है, है न? चलिए, नैक क्वेशन देखी कुसरी बात यहां, उसमें कैसे कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, हांति घोडा, गेंडा, जंगली भैंसा, बाग, और बंदर लेकिन जब आप सितोस ने कर्टी बंदिये पद्ध जड़ी वन की बात करते हैं तो यहां कौन-कौन से पाए जाते हैं यहां भेडिया, हीरन, लॉम्ली जैसे प्रुमुक जानवर यहां पाए जाते हैं दूसरा ये उच्छ अक्छांस में सितों पज़डी वन पाए जाते हैं ना, चलिए, नैक क्वेशन देखिए, भूमध्य सागर ये वन कहां पाए जाते हैं, तो कहां पाए जाते हैं, महादीपों के पस्चिम तथा दक्षनी पस्चिम किनारों पर दोनों गोलार्दों में 30 दिग्री से 40 डिग्री अक्छांसों के मद्ध है, दोनों गोलार्द कौन से, उत्री गोलार्द और दक्षनी गोलार्द, विश्वती रिखा से हमारा फिर्थी को दो भागों में बटा गया है न, उत्री और दक्षनी गोलार्द, तो कहां पर 30 डिग्री से 40 डिग्री तक अ मद्ध सागिरी कहा जाता है और पर्षिमी एसिया है उत्री अफ्रिका है दक्षिनी यूरूप में हुएच सागर्प की किनारों पर पर्षिमी यूएस में कैलिफोर्निया है दक्षिनी अफ्रिका के दक्षिनी पर्षिम भाग में दक्षिनी अमेरिका के मद्ध चिली में दक चिसे कहा जाता है चैयों? क्योंकि यहां पर जो है विस्व में जैतून हुए अंगूर, संत्रा, अंजिल, नीबू वर के जो रस्टारफल है उनकी सरवादिक किसी सेत्र में होती है क्या होती है जैतून, अंगू, संत्रा, अंजी, निवू वर्गिये रस्दार फलों की सरवादी कर्शी छेत में होती है इस वज़े से इसको विस्व का फलोद्धान कहा जाता है यह question बहुत बार repeat हो चुता है तो इसको आप याद रखिएगा और यहाँ पर बहुत famous जो है कंगारू बहुत पात्रा में इस जगों पर मिलता है ठीक है? चली, next question देखिए रूस में सरवादिक किस प्रकार के बन पाए जाते हैं? रूस जो आपका देश है उसमें किस प्रकार के बन सरवादिक पाए जाते हैं? तो उसमें सरवादिक पाए जाते हैं, कौन धारी बन जो होते हैं, उस सबसे ज़्यादा इसमें पाए जाते हैं उत्री गोलार्द के जो 50 डिग्री से 70 डिग्री अक्षांस का जो एरिया है यूरेशा के बहुत सारे हिसे में यह पाए जाते हैं, वह पर और पर प्रत्वी से 70 यही जाते हैं तो वहां जली भाग ठाइब नहीं पाए जाते हैं तो वहां पर यह नहीं पाए जाते हैं चलिए नेक कुश्चन देखिए टैगा वन किस प्रकार के वनों को कहा जाता है? टैगा वन किस प्रकार के वनों को कहा जाता है? देखें टैगा वन किस को कहा जाता है? कौन धारी वनों को ही टैगा वन कहा जाता है? कैनाडा के अंदर कहां पर कनाड़ा के अंदर दूसरा यह सदाबारवन भी होते हैं क्यों होते हैं यह सदाबारवन क्योंकि इनकी पत्तियां हैं बहुत नुक्ली होती हैं और लखी बहुत मुलायम होती हैं और इस वज़े से यह हमेशा हरे भरे रहते हैं लेकिन और वो क्यों रहते हैं क्योंकि ताकि ज्यादा मात्रा अगर जलकी इसके अंदर चली जाती है तो ब्रक्ष गल जाते हैं तो उससे बचने के लिए इनकी पत्तिया हैं वो बहुत नुक्विली और छोटी होती है चल्ड, next question देखे देवदार, चीर, लार्च, इस्प्रोस, पाइन, बर्च, फर जैसे व्रक्ष किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं तो किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं कौन धारी वनों में ये व्रक्ष पाए जाते हैं आपकी कागज बनाने की जो लुबदी है माचिस जो आती हैं, पैकिंग बना हैं, निके जो डिब्वे जो आपकी लकड़ी के बनते हैं, इस सारे कहां से इनका रोमेटेल इन वनों से बहुत आसनी से मिल जाता है, यहाँ पे मुश्लिक कौन-कौन से जानवर पाये जाते हैं, बारा सिंगा है, लोम्री है और धुबिय भालो इन छेत्रों में पाये जाते हैं, चलिए, हैं कोशन देखें, विस्व के सबसे बड़े घास के मैदान, विस्व के सबसे बड़े घास के मैदान, जो कि अफ्रिका में हैं, किस प्रिकार के घास के मैदान हैं, विस्व के सबसे बड़े घास के मैदान हैं, पहले तो आ किस प्रकार के घास के मैदान है तो वह है आपके उस्ट निकटी बंद्दीं घास hundred ठीक है आपके जो सवाना हिभास के मैदान है वह कैसे हैं उस्ट निकटी बंद्दीय घास के मैदान भूमन्दर रिखाके जो दोनों उच्की कटी बंदगं खास के मैदान हैं. यहां नेम्न और मढध वर्सा होती हैं. यहां 2-4 मेटर तक की उच्चाई इनकी होती हैं यहां 2-4 मेटर तकी उच्चाई इनकी होती हैं. दो से चार मीटर का मतलब हो गया आपका 6 से 12 फिट तक के अप्रोक्स है न ये काफी उचाई होती है चले नएक कोशन देखिए उस्टन कटी बन दिये घास के मैदान को ब्राजील में क्या कहा जाता है तो क्या कहा जाता है आपको पता है इसको कहा जाता है कंपोज वेनेजेला में कंपोज कहा जाता है ब्राजील में और वेनेजेला में क्या कहा जाता है लाओस कहा जाता है इस बात को याद रखेगा जो उस्टन कटी बन दिये घास के मैदान है उसको ब्राजील में क्या कहा जाता है कंपोज और वेनेजेला में इसको क्या कहा जात मेपल बर्च और यहां पर ऐसे ही जीव पाह जाते हैं, यहां भटायत मात्रा में, ने कोशिन देखिए, ओक्वार्णि किस परकार के घास के मैदानों में पाई जाते हैं ओक, पाइन, एल, मैपल, बर्च, आस्पेन जैसे व्रक्ष किस प्रकार के घास के मैदानों में पाई जाते हैं तो किस प्रकार के पाई जाते हैं सितोष्ण घास के मैदानों में ये पाई जाते हैं सितोस्ट घास के मैदान जहां छोटी वे पॉष्टिक घास पाई जाती है और मध्य एक चार्चे छेत्रों और महादीपों के भीत्री हिस्सों में भी ये छेत्र कापी होता है यहाँ पर क्या होता है साकारी जीव बहुत ज़्यादा मिलते हैं बाइसन, एंटीलोब, जंगली भैंस, कर्गो, जैबरा, गाई ये सबी यहाँ पाई जाते हैं सेर, भेडी, लॉंबरी, बाज और अनिक प्रकार की चिडिया और बिलों में रहने वाली जीव भी यहाँ पाई जाते हैं ठीक है चले नया कोश्चन देखिए इस्टैपी किस परकार के घास के मैदानों को कहा जाता है तो इस्टैपी जो है वो देखे इस्टैपी जो घास के मैदान है उनको सितोस्न घास के मैदानों को कहा जाता है और दूसा यह कहा है यूरेशिया के मद्यवर्ती भाग में बहुत ज़्यादा है यूरेशिया के जो मद्यवर्ती भाग में यह बहुत ज़्यादा है सितोस्न तिसमेदान यहां पर इनको स्टैफिक कий जाता है अरजन्टीना में इन transfondas कहा जाता है उत्रिय अमेरिका में इसको प्रेरी कहते हैं धशन अफरिका में इसको वैल्ड कहा जाता यह और और उस्टेलिया में iscollä यह सभी क्या है यह सभी घास के मैदान है चली नेक्स देखते हैं मरुदभित किसे कहा जाता है तो देखिए मरुदभित किसे कहा जाता है तो देखिए मरुदभित किसे कहा जाता है चलिए, नागफणी, कैक्टस, खैर, बबूल, कीकर, खेजवी जैसे व्रक्ष किस प्रकार के वनों में पाई जाते हैं उस्टन कटी बन दिया, मरुस्थलिय वन छेत्रों में ये पाई जाते हैं तेक हैं, और इनका जो, ये कहां, ऐसे जगे पर पाई जाते हैं, जहां का टेंपरेचर बहुत जड़ा होता है वर्सा बहुत कम होती है, पच्ची सेंटिमीटर से भी कम होती है तो ऐसे इस्थिति में क्या होगा, वनस्पती की जो उचाई है वो भी कम होती है पतियां छोटी होती हैं और मोटी भी होती हैं जड़े पानी लेनी की वेज़े से गहरी होती हैं क्योंकि इनका जो क्या बोलते हैं प्रित्फी का गहराई में जल होता है वह बहुत ज़दा निम्न होता है बहुत नीचाई पर होता है इसकी वैसे जो यहां पर ट्रेक्ष होते हैं उनकी जड़ें हैं बहुत गहरी हुआ करते हैं ूश्न कटीवन्दियं मरुश्थे लीवनों के उधान हैं। सहारा उत्तर अफिरिका में पाया जाए है, कालाहरी जो रिगिस्तान है वो कहां पर है, दक्षिन अफिरिका में है, कैलिफॉर्णिया, एरिजॉन और मेक्सिको ये कहां है, वो तरमीरिका में है, अठा कामा जो सबसे सुस्क मरुस्तल भी है, वो कहां पर है, दक्षिन अमेरि के च्छेट्र हैं चलिक है ने कुशन देखिए का सीट मरुस्थलिय वन किस च्छेट्र में सरवा देखिएंक तो किस च्छेट्र में है एपिस य्या यूरोप यूत्री अमेरिका के धुरूवः च्छेत्रों में हिस額 यूरोप उत्री अमेरिका के ध्रूवट चे 있고 एक मैप से छोटा सा देखते हैं तेकbench गर्म मरुस्तल आपके दिखाई दे रहे हैं आटकामा है है यह आपका अटकामा हो गया यह आपका मौजेव मोजेया आपके ढर्रिंदा ठंडा मरुस्तल है, है न, यह आपका, कौन सा मरुस्तल है, यह आपका अरब का मरुस्तल है, यह आपका सहरा का मरुस्तल है, काला हरी मरुस्तल, यह आपका नाबिम का मरुस्तल, यह आपका छोटा सा जो भारत-पाकिस्तान के इसे में आता है, वो थार का मरुस्तल, यह आश् किसमती में मनाया जाता है ब्रक्ष मिला कहां और किस किसमती में मनाया जाता है देखिए यहां से जो कुशन आते हैं यह बहुत इंपोर्टेंट होते हैं और यह बहुत ज़्यादा रेपीट भी होते हैं तो इनको ध्यान से देखिए गया ब्रक्ष मिला विसमें एक ही जगे म नाम है जो गाउं खेजडली में है और ये जोदपूर राजिस्थान के अंदर आता है कहां पे आता है ये जोदपूर राजिस्थान के अंदर आता है अम्रिता देभी विष्णोई इस्तिरे हुई थी जिन महिला की नेतरत में 1730 इस्वी में 306 लोगों ने पेड़ों के बल्दान दिया था उनको बचाने के लिए अम्रिता देभी विष्णोई इनके नेतरत में ये आंदोलन हुआ था खेजडली आंदोलन और इसमें 363 लोगों ने अपनी जान दी थी 1730 इस्वी में है न तो इनहीं की बल्दान की इस्प्रती में यहां पे जो एक छेत्र को न मिला लगाया जाता है हर साल और खेजडली आंदोलन की इस्प्रती में ये व्रक्ष मिला भरता है चलिए नेक्ट देखें राइस्चान की किस गाउं में बेटी के जनम पर 111 व्रक्ष लगानी की परंपरा इस्थाफित की गई है तो कौन सा गाउं है यह पीपलांतरी गाउं है राजसमंद के अंदर यहाँ पर जो बेटी है उसके जनम पर 111 व्रक्ष लगानी की परंपरा है और किसी के मिठती हो जाती तो उसके नाम पर भी जो व्रक्ष लगाजाता है उसकी रगला पूजा भी की जाती है ठीक है दूसरा आपका व्रक्षमिला था व्रक्षमिला कब भरता है भाद्रपद में सुकल पक्ष दस्मी को यह लगाया जाता है भाद्रपद सुक्लपक्ष की दस्मी को ब्रक्षमिला लगता है चलिए, नैक कोशन देखिए चिपको आंदॉलन किसके नेतरतों में हुआ? तो किसके नेतरतों में हुआ? गौरा देवी देखिए ये गौरा देवी है और अब आप बोलेंगे सुन्दरलाल बहुवणा जो है इनकी तस्वीर यहां क्यों दिखाई है? तो इसमें क्या है? उत्त्राखन में 1922 में गाउं की महिलाओं द्वारा ब्रक्ष से चिपक कर पेट कटने का विरोध किया गया था नेतव जो किया था गौरा देवी नहीं किया था और इस आंदोलन में बहुत एहम भूमी का जो निभाइती सुन्दरलाल बहुवणा ने जुड़ बताई थी और यह एक परियावरण विद्य थे ठीक है? यह परियावरण विद्य थे सुन्दरलाल बहुवणा बहुत फीमजह University रहे हैं तो इन्हों यह भी इस आंदोलन से जुड़े हुए था तो इन्हों ने इसका नेतर जो गिया था और यह एक सक्सियत थी यह उसमग को आंदोलन से जुड़ी थी नेक्स देखिए अप्पी को आंदॉलन किस राज्य से संबन देता है अप्पी को आंदॉलन किस राज्य से संबन देता है अप्पी को जो आंदॉलन है वो कैसे संबन देता है करनाटक राज्य से संबन देता है करनाटक राज्य के सिर्सी जिले में क्या हुआ था सेप्टमब सेप्टेمنबर 1983 में सलकानी सीफेतर में विक्ष काटने का विरूत किया गया था Century और इसमें क्या किया गया था लोगों ने बाहों में भरना अप्पिको का अर्थ होता है बाहों में भरना थो लोगों ने व्न सेबचाने के लिए ने क्या अकीS सिर्शीetzen एल tv लाल आंकड़ा किताब यानि red data book किसके द्वारा बनाई जाती हैं, तो किसके द्वारा बनाई जाती हैं, यह बनाई जाती है, यह बनाई जाती है, IUCN के द्वारा, यानि international union for conservation of nature, IUCN जो होता है, इसमें जो संकट ग्रस्त प्रजातियां हैं, endangered species हैं, उनके बारे में data collect करता है कि यह प्रजातियां हैं, यह अब endangered status में हैं, उनकी गिलुक्त होने के कगार पे हैं, या होनी की संभावना है, तो उनको reserve conserve करने के लिए, ताकि वो सुरक्षित रह सके, इसके लिए वो उनका data collect करती है, और उसको कहां लिखा जाता है, red data book में लिखा जाता है, next question देखिए, अनावरिस्टी का क्या अभी प्राय है, देखिए अनावरिस्टी एक साब्दी करते हैं या उसके बार में आपको पता होना चाहिए, अनावरिस्टी क्या होती है, न्यून वर्सा को हम अनावरिस्टी कहते हैं, अनावरिस्टी का क्या प्राय है, यानि कम वर्सा होना वनों के जैविक संपर्दा का हास, मनोन मुलन का आर्थ केवल यह नहीं कि पेड़ काटना, केवल पेड़ काटना नहीं, और भी अगर किसी भी जीव को, नहीं वन में रहने वाले, अगर किनी जीवों को भी अगर आप दुक्सान पहुंचाते हैं, तो वो भी वनोन मुलन की अंतरगत आता है, तो इन चीज़ को आपको समझना चाहिए, तो वनों के जैविक संपर्दा का अगर हास होता है, तो वो क्या कहलाता है, वनोन मुलन कहा जाता है, तो इसी के साथ आपका यह चैप्टर होता है, समाब करने जा रहे हैं, चैप्टर नमबर 6, क्लास 7 का, तो चलिए बिनादेरी के हम इसा की तरह स्टार्ट करते हैं, कोशन नमबर 1 है, मरुस्थल कितने प्रकार के होते हैं, मरुस्थल कितने प्रकार के होते हैं, तो मरुस्थल आपके दो प्रकार के होते हैं, गर्मरुस्थल और सीथ मरुस्थल या पहले भी पढ़ चुके हैं, और सीत मरुस्तल होते हैं वहां ऊचकछान से और उच्छी पर्वेते शेतरों पर होते हैं स्थान बर फिला होता है और यहाँ पे जो कृसिकार वह ग्रीन हाउस बनाकर सामेने तौर पर किया जा सकता है इनके एक्जामपल अगर देखें तो जो गरम मरुस्तल है उनके जो एक्जामपल है सहरा मरुस्तल है अरब मरुस्तल है आस्टेलिया का जो मरुस्तल है ठीक है ये क्या है थार का मरुस्तल जो हमारे जिसमें जो मरुस्तल कौन सा है थार का मरुस्तल है इसके उधारण कहे जा स ठार का ही हिस्सा है चलिए नेश्ट देखते हैं भारत में ठार का मरुसल के छेत्र में इस्थित है पंजाब हर्याना के दक्षिन से गुजरात में कच्छ के रण तक और राइस्तान का अधिकांस बाग क्या है ठार का मरुसल है ठीक है पंजाब हर्याना के दक्षिन जो हिस्स वर्षा है जो अरावली परवर्षंखला के पश्चिम में आता है या फिर यह कहें कि इस थार मरुस्तल के पूर में क्या आती है अरावली परवर्षंखला आती है तो यह आचा इन छेत्रों में वर्षा कैसे होती है इन छेत्रों में मांसोनी पवनों द्वारा वर्षा होती ह और यही कारण है यहां की जो वर्षा होती है अनिश्चित और अनियंतित होती है अनिश्चित और अनियंतित होती है अनिश्चित और अनियंतित का मतलब क्या हो गया कि ज्यादा कभी बहुत ज्यादा हो गई कभी बहुत कम हो गई कभी कभी बाड की हालत हैं क्रेट हो जाती ह तो यह आपकी अनिस्चत या इनिस्चत वर्सा होता है यह वास्पी करण भी ज़्यादा होगा क्योंकि टेंपरेचर भी सामने तोर पर ज़्यादा रहता है चलिए नेक कुशन दिखिए बालू का इस्थूप किसे कहा जाता है बालू का इस्थूप किसे कहा जाता है यह कुशन बहुत बार रिपीट होता है सिंपल है लेकिन रिपीट होता है तो इसको याद रखेगा रेथ के जो टीले हैं उनको क्या कहा जाता है बालू का इस्थूप कहा जाता है धर्ती धोरारी क्यों कहा जाता है क्योंकि धोरा किसको बोलते हैं रेत के टीलों को बोलते हैं और बालुका इस्थूप किसे बोलते हैं रेत के टीलों को ही बोलते हैं और धर्ती धोरारी राइस्थान को क्या कहा जाता है धर्ती धोरारी क्यों कहा जाता है क्योंकि धोरा किसको कहा जाता है रेत के टीलों को और और बालू का इस्टूप भी किसे कहा जाता है रेध के टीलों को कहा जाता है next question देखिए राहे थान के मरुस्थलिये भाग की किस छेत्र में मीठा भूमी गत जल प्राप्त होता है तो कि जल मीठा प्राप्त होता है लाठी श्रीज है जैसल्मेर के अंदर यहाँ पर सामाने तोर पे मीठा जल, भूमी गजल, याद रखेगा भूमी गजल जो है मीठा प्राप्त होता है, सामाने तोर पे क्या होता है, कि जो रेगिस्तानी जो छेत्र है वहाँ पे, यहाँ पर मेग्जियम खारा पानी होता है, भूमी गजल जो है, सामाने तक खारा ह लेकिन ये जैसलमेड जले के लाठी श्री छेत्र है, यहां पर मीठा जल, भूमिगजल प्राप्त होता है, यहां पर किस प्रकार के रक्ष पाए जाते हैं, बबूल हो गया, खेजड़ी हो गया, रोहीडा हो गया, यहां के ये मुख्य रक्ष हैं, बबूल, खेजड़ी और रोहीडा, नेक कोईशन देखी, थार मरुस्त लिए छेत्र में किस प्रकार के फसल होती है, जिस फसल में पानी की अवश्च्चता कम होती है, जैसे ज़ौर हो गया, बाजरा हो गई, मौठ, मूग, यह जो फसले हैं, ज़ौर, बाजरा, मौठ, मूग, यह कैसी हैं, इन में पानी की यहिश्टा बहुत कम होते हैं इस वज़े से फार्वस्टिय छेथ में बहुत आयद की जाती हैं नेक कोष्ण देखी, राइस्थान के किस जिले में खनीस टेल का उतपादन किया जा रहा हैं। देखें यहां पर राइस्थान की जब बात करें तो वार्ड मेर्ड में जो है रिफाइनेरी लगी है इसकी बाकि जो राइस्थान के जो थार छेत रहें यहां पर खनी स्टेल, प्राकर्टिक गैस, लिगनाइड, जिपसम, संगमरमर, इमारती पत्थर, नमक आदी बहुत प्राइस्थान में मरुस्थाली करण रोखने के लिए किस नहर जल परियूजना का प्रारम किया गया था, तो किस नहर जल परियूजना का प्रारम किया गया था, इंद्रा गांधी नहर जल परियूजना, यह सिचाई नहर जल परियूजना भी है, यह मरुस्थाली करण में रोखने के लिए विशेश तोर पर इस चाही साधनों के विकास के लिए प्रारम किया गया थी इंद्रा गांदी नहर जल पर यूजन जो है इसके साथ जब हम इसके यहां पर देखे जब मरुस्थली करण की बात करते हैं और इनी से जो प्राप्त हैं सूती, उनी वस्तल, निर्मान, भीड़ बक्वें और उटों के बालों से जो काली इनकंबल बनाये जाते हैं। सग्मर्मर की मूर्टियां, हद कारगा, हाती दास्ते वस्तों, कर्रमान, चम्रे की वस्तों, नमकी नादी बहुत बनाई जाते हैं, रंगाई सपाई के भी या छोटे-छोटे कारगाने हैं। राइस्थान में जन्संख्या घनत बहुत कम है, यह हम सब जानते हैं क्योंकि क्यों, क्योंकि मरुस्तली छेत्र में ऐसा ही होता है, लेकिन विश्व के अन्य जो मरुस्तल है, उनकी अगर तुलना की जाए तो इस छेत्र में बहुत जादा जन्संख्या घनत है, विश्व के अन्य मरुस्थलों की अगर तुलना की जाए तो इस मरुस्थलिय छेतर में थार मरुस्थल छेतर में जन गनत तो जादा है क्योंकि और मरुस्थलों के तुलना अत्मत यहां पर इतनी पृतिकूल परिस्थितियां नहीं हैं, यहां पर विकास हुआ है और इसी वज़े से यह चेत्र किस जगह पर इस्तित है तो किस जगह इस्तित है यह जम्मु कस्मीर वे उत्तर पूर्वी छेत्र में भारत का जो जम्मु कस्मीर राज्य है और उत्तर पूर्वी जो छेत्र है वहाँ पर लद्दाख छेत्र इस्तित है तिबत के पठार का भाग है यह आप सभी जानत और चलिए नैक कुछ है दीक लेटाग् चेत्र में किस परकार प्रकार के व्रेक्ष मुक्ष। पाए जाते हैं। किस परकार पाए जाते हैं तो देख्यें यहां पे सफेदा और वेद यह जो बहुतायद मात्रा में मिलते हैं। और यहां कुछ शेत्रों में सेव, खुबानी, आक्रोट की रख्ष भी बहुत आयत मात्रम मिलते हैं, है ना, और यह सफेदा और वेध हैं, की लखने हैं, सामने तुर पर मकानी और इधन की रूप में यूज़ की जाती है, ठीक है, यहां पर लोग क्या है, मुद्रा का लें व्लिदा उनकी हो गई, तो व्लिदा की बिशारे-फैारों यूज़ का है, वो इस तरीके से मुद्रा के स्थान पर बश्तूख लें दिन ज्यादा चलता है, वह जिन इस्थानों पर रहते हैं, वह छोटे संकुलों में रहते हैं, और कहुंं सी, निरवहा के सी करते हैं, यहां हम बात करी चुके हैं, है ना, चले, नाक desarroll कोईशन देखी, लद्डाक में पाये जाने वाले जॉमो क्या हैं? जॉमो एक परकार की जाती है, प्रिजाती है, गाए और याक का मिश्रित रूप है, जैसे हमारी यहां पर जर्सी गाए पाए जाती है, जर्सी गाए क्या होती है, गाए और सूर का मिश्रित रूप होती है, उसी तरीके से यहां पर जो जाती है, एक पसूर के पर जाती है, यह गाए और याक का जो मिश्रित रूप है, वो क्या कहलाता है, जो मुख कहलाता है, यहाँ पे भीड बखनिया, याक, घोडे और जोमादी मुख्य जीव हैं इनको पाला जाता है Next question देखी बकरवाल किस छेतर के मौसमिक प्रवासी हैं? पहली बात तो आपको यह पता होना चाहिए कि मौसमिक प्रवासी क्या होते हैं? देखी मौसम के साथ यह जो बकरवाल हैं यह क्या करते हैं? यह कहां के पहले तो हम बता देते हैं इसके कस्मीर के यह मौसमिक प्रवासी हैं और यह क्या है? कस्मीर के जब ठंड पढ़ रही होती है, तो कस्मीर का जो मरुस्तलिय शेत्र है, जब ठंड पढ़ रही होती है, तो ये घाटियों में उतराते हैं, और जब गर्मी पढ़ने लगती है, तो ये वापस से कस्मीर के जो जिनको मरुस्तलिय शेत्र का जाता है, वहाँ पर चले जाते हैं तो यह क्या है मौसम के अनुसार प्रवास करते हैं अपने पस्वों के साथ यह इस्थान परिवर्थन करते हैं निवास का इस्थान चेंज करते हैं तो इस वज़े से इनको मौसमिक प्रवास ही का जाता है जब अन्य प्रवासियों की बात करें भारत के तो बकरवा हमने देखा आप कस्मीर से हैं, गड़वाल कुमाव हिमाल्या से हैं, चपंगा जो प्रजाती है वो दक्षिनपूर्वी लद्दाक से है, भूडिया जन जाती है, वो उत्तरी सिक्किम से हैं, और मौन्या जो है औरनाचल प्रदेश में, ये वो मौसम प्रवासी जाती हैं, ज लद्दाक चेतर के प्रवूप नदिया क्योंची हैं, शोग, सिंदू, वाकाचु, ब्राज, जासकारादी, ये जो नदिया हैं, ये काक इसी चेतरे से मुटली उर्गम हुई हैं, और यहां पर बहतायत मात्र में इनका यूज़ गया जाता है, चली, नेक कोशन देखिए, लद्दाक चेतर के निवासि किस प्रजाती के माने जाते हैं, तो किस प्रजाती के माने जाते हैं, करता है आपको यह भी पता होना चाहिए चलिए इसमें नेक्ट बात करते हैं खंपा किसे कहा जाता है खंपा किसे कहा जाता है तो खंपा किसे कहा जाता है खंपा कहा जाता है लद्दाग छेत्र में पत्थर और गारिशी जो बनाए हुए घर होते हैं इनके उनको क्या कहते है ये लोग खंपा कहते हैं, छेत्री वासा में क्या कहा जाता है, खंपा कहा जाता है, और यहाँ पे जो जंजातियां हैं, उनका क्या है, सभी ऐसे छेत्रों में रहते हैं, तो इनको जंजातियों की शेड़ी में ही आते हैं, तो सभी जंजातियां यहाँ पे जो हैं, वो जंज रखने के लिए किस पे का उप्योग करते हैं उसको हम कहते हैं छंग छेत्री भासा में छंग एक प्रिकार का पे है जिसको लद्दा की जो निवाती है ठंडी के वस्व में शरीर को गम रखने के लिए उप्योग करते हैं नेक कोईशन देखिए, दर्रा किसे कहा जाता है, देखिए हमने अभी कराकुरूम दर्र की बात की थी, जहांपर पक्पी सड़ कम होने के विए से कस्मिर और कराकुरूम के मद्दे जो व्यापारिक मार का जो कारे कर रहा था, वो कराकुरूम दर्रा काम कर रहा था, तो दर् के मद्ठे भाग को किया कहा जाता है दर्रा कहा जाता है। बहुत सारे Ching इसमें Кон्फ्यूज होते हैं वह सामने तोर पर पहाडों की मद्जेस्थान को बोल देती तो याद रखेए कड़ दर्रा कहा जाता है। हिमानी किसे कहा जाता है?। पहाडी परकित बर्फ की अथास रासी जो होती है पहाड़ी पर इसी इत बर्प की अथा रासी जो होती है उसे क्या का जाता है इमानी का जाता है इसी सगे साथ बच्चो आपका यह चैप्टर होता है समाब क्लास सेवन का लास्ट चप्टर और चलिए चप्टर नमबर सेवन स्टार्ट करते हैं इसका कोशिन नमबर वन है भारत के मैदानी छेतर को कितने भागों में वर्गी करत किया जाता है भारत के मैदानी छेतर को कितने भागों में वर्गी करत किया जाता है भारत के मैदानी छ तराई, बांगर और खादर, भाबर, तराई, बांगर और खादर, इनमें अंतर क्या है, भाबर क्या है, हिमाले परवत के जो निचले छेत्र हैं, जहां कंकर पित्थर बहुत जदा पाये जाते हैं, उस छेत्र को क्या कहते हैं, उस मैदानी छेत्र को कहा जाता है, भाबर, औ और उसी के पास में जो नदियां जो भूमिगत हो जाती है ना और जब नदियां भूमिगत हो जाती है तो निकट जो छेत्र होते हैं वो दलदली हो जाते हैं तो जो निकट छेत्र जो दलदली छेत्र है उसे क्या कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है तरा पुरानी जलोड मिट्टी है उस छेत्र को क्या कहा जाता है बांगर कहा जाता है और नवीन जलोड मिट्टी के मैदानों को क्या कहा जाता है खादर कहा जाता है नवीन जलोड मिट्टी के मैदानों को क्या कहा जाता है खादर पुरानी जलोड मिट्टी वाले क्या कहलाते है भावड हिमालए के जो निचले मैदानी छेत्र उनको जाता है। बहुत बहुत है जाता है। तो देखे जो पॉपलर होता है वो एक रक्ष है और इसका जो उप्योग होता है प्लाइवूड बनाने के काम आता है जब हम यहाँ पे बात करें पॉपलर की तो हमें पता होना चाहिए जेसल है सेमल है सीसम बब्बूल हल्दु यह मुख्यव रक्ष है जो मैदानी खेपरों में उगाय जाते हैं और popular वक्ष की जो खेती है वो सामने तौर पेड़ के चारों उगाय जाते हैं जो चारों जो दिवार होती हैं मेड होती हैं वहाँ पर यह रक्ष उगाय जाते हैं यहाँ पे आम, लीची, अम्रूद के बाग भी हुआ जाते हैं क्योंकि इन छेत्रों में जो किरसी और पसपालन मुख्याल जीवगा साधन बना हुआ है भारत के मैडानी छेत्रों में सर्दियों में किसकी किरसी की जाती है तो किसकी किरसी की जाती है गेहूं, सर्सों और बरसीम आदी गेहूं सरसो तो आप सभी जानते हैं लेकिन बरसीम क्या है बरसीम एक परकार की घास है और ये क्या करने मक्का और जो बरसीम है ये सामाने तोर पर किसके लिए जानवरों के चारे के तोर पर उगाया जाता है इसको है ना और जब हम बात करें मैदानी छेत्रों में सीत काल में क्या होता है पस्चिमी छेत्रों वैसे तो सामाने मैदानी छेत्रों में सामने तो वर्सा होती है लेकिन सीत काल में भी है पस्चिमी चक्रवातों से कभी-कभी वर्सा हो जाती है सामने तोर पर वैसे वर्सा काल में ही होत लेकिन जब सीतकाल होता है उस वक्त भी कभी कभी जो पश्चिमी शक्रवात हैं उनकी वज़े से भी कई बार वर्सा हो जाती है यहां पर जब वर्सा रितों की बात करें तो वर्सा रितों में चावल, मक्का, बाजरा और उड़द, गन्ना अदी बोया जाता है और गन्नी के मैदानों में सामने तह वर्स में कितनी बार किर्सी की जाती है यमना गंगा के मैदानों में सामने तह वर्स में कितनी बार किर्सी की जाती है तो देखें तीन बार किर्सी की जाती है हमारे यहां पर किर्सी निर्भर अधिकान शेत रहे है तो वर्स भर यहां घेती की जाती यहां पानिकी और अनुकूल परिस्तितियां होनी की उप ninguna कि विखसिद है गंगा यहमना के मैदानों में सामने तरह किस प्रकार पिकसित है तो किस प्रकार के उध्योग विखसित हैan यहां पर विक्षित हैं। जब यहां के मुख्य और दोगिक छेत्रों की बात करें तो कानपूर, आगरा, अलिगर्ड, मेरट, मुरादाबाद, रोजाबाद, साहरनपूर यहां पर सामने तोर पर काफी उद्ध्योग विक्षित हो चुके हैं। नखकोशन देखियं, भारत के प्रायदीपय भाग में पच्छमी तटीय च्छेतर कौन कौन से हैं। भारत के प्रायदीपय भाग में पूर्वी तटीय मैदान कौन कौन से हैं? भारत के प्राइधिपय भागें, पूरवी 30 तड़ी मेंदान कॉनकों से है तो कॉनकों से है उत्तिरी सरकार् तर्ट और कॉरवन डल तर्ट कॉरो मंडल ओर उत्री सरकार कर शो tra आपके पूर्वी चूतRY के तच्वाजय कोशन देखी काहा से कहां तक पहला हुआ है मालाबार्ट काहा से कहां तक पहला हुआ है तो हम सब ही जानते हैं गोवा से कन्या कोमारी तक कौन सा तठ है मालाबार तठ और जब हम इस चप्टर में बात कर रहे हैं तो मालाबार तठ के बारे में ही मुख्यता बात करेंगे यहां पर इन मैदानों के पूर्वे छेत्रों पहाडी छेत्र हैं जो पश्चमी घाट से जोड़े हुए हैं इस मैदान के पूरों में पहाडी छेत्र हैं जो पश्चमी घाट तक से जोड़ा हुआ है इस सक्री पट्टी कर बेंगे जो मालाबार तठ के वो कितनी चोड़ी है जो तठ के चोड़ा हुआ है वो सत्तर से नब्धे किलोमेटर चोड़ा फैला हुआ है चलिए नहीं कोशन द होता है लैगून होता है समुद्र तट पर निक्षे पर से निर्पित खारे जल की जील इसका क्या हुआ इसका मतलब क्या हुआ समुद्र का पानी कई बार आगे तक आ जाता है तो जिससे क्या हो जाता है जीने बन जाती है और जो खारे पानी की खारे जल की जील बनेगी ज वह बहुत पिरसेता है और यह कहां है यह मालाबार तट के अंदर है ना मालाबार तट के अंदर वेंबानाज लेगुन है जो वर्ड फेमस है नेक क्वेशन देखें मालाबार तट में सामने तह कितनी वार्षिक वर्षा होती है मालाबार तट में सामने तह कितनी वार्षिक वर्षा होती है तो देखें यहाँ पर सामने से बहुत ज़्यादा वर्षा होती है 200 से 400 किलोमेटर वो 400 सेंटीमेटर दो सो पचास सेंटीमीटर से 400 सेंटीमीटर तक की यहां वर्षा होती है यहां का टेंप्रिचर क्या होता है यहां का टेंप्रिचर सामने तो पर सम रहता है समान रहता है 25 डिगरी से 30 डिगरी तक की यहां पर टेंप्रिचर रहता है जलवाई हो यहां नम होती है क्योंकि समु वन जो हैं विक्सित हो चुके हैं, तो एक तिहाई वनों से धका हुआ ये छेतर है, एक तिहाई वनों से ये छेतर धका हुआ है, नेक कोशन देखें, मालाबार तर्ट में सरवादिक कौन से व्रक्ष पाय जाते हैं, तो वो है नारियल के व्रक्ष, नारियल के व्रक्ष यहा पाए जाते हैं, यह उन्नत कृसी छेत्र है, क्योंकि यहां पर पानी की कोई कमी नहीं है, उपजाओ भूमी है, उपजाओ जो कांप और दोमेट मिल्टी के छेत्र है, यहां बहुत अचीफ हसलें उगाई जा सकती हैं, है ना, चलिए, ने कोशन देखिए, मसालों की करसी कार है, लोंग है, इलाइची है, और अरने बहुत सारे मसालों की यहां करसी की जाती है, और यहां मैदानी बागों में नारियल, सुपारी और काजो भी बहुत मात्रा में पैदा होता है, ने कोशन देखिए, पश्चमी घाट के पहाड़ी छेत्रों में किसके उद्धान विक् है, ठीक है, पहाड़ी छेत्र भी है, क्योंकि जट्टी छेत्र के जो पूर्वी भागयों कैसे है, पहाड़ी छेत्र है, तो ऐसे छेत्रों के इस्थिति में क्या होगा, हम क्या होगेंगे, चाय, कॉफी और रवर्ड जैसे जो फसले हैं, उनका उत्पादन करते हैं, तो आ तो बिल्कुल पास में आता है, यहां नदियों का बाव बहुत तेज होता है सामने तोर पे, तो यहां पे जल्विद्धुत उत्पादन और सिचाई के लिए बांध भी काफी मात्रा में बनाए गई है, नेक कुशन देखी, भारत के तकिये छेत्रों में मुख्य तक कौन से जादी यहां पाए जाते हैं, तो कौन से पाए जाते हैं, यहां पर जो है आणवी खनी जादातर पाए जाते हैं, मोनोजाइड, जिर्कन, थोर्यमादी पाए जाते हैं, जो भीत्री भागों में देखें तो चीनी, मिठ्टी, चूना, पत्र और गार्गेट, गार्नेट औ पाया जाता है, नेक और कोश्टन देखे, मालावार तट में मुख्य बंदरगाह कौन से हैं, कोजी कोड़ है, कोची हो गया, अलेप्ती और तिरोनन्त पुरम, ये क्या है, मालावार तट के मुख्य बंदरगाह छेत रहे, तो आपको इसके साथ ये इसका लास्ट कोशन था और इस चैप्टर का भी लास्ट कोशन था तो मिलते हैं नेक्स चैप्टर नेक्स क्लास के साथ तब तके लिए थैंक यू